शुरुआत में जब दुनिया बिल्कुल नई थी, ईडन नाम का एक खूबसूरत बगीचा था। यह सबसे रंग बिरंगे फूलों, सबसे रसीले फलों और सबसे चहचहाते पक्षियों से भरा हुआ था। इस बगीचे में भगवान ने पहले दो लोगों, आदम और हव्वा को बनाया। बगीचे में जीवन खेल और आनंद के कभी न खत्म होने वाले दिन जैसा था। आदम और हव्वा ने इस अद्भुत जगह की खोज की, जानवरों के साथ बातें की, शानदार पेड़ों की छाया के नीचे आराम किया और बगीचे में अनगिनत पेड़ों के बीच सबसे मीठे फलों का आनंद लिया। अच्छे और बुरे के ज्ञान का पेड़ बाहर खड़ा था। परमेश्वर ने आदम और हव्वा को केवल एक ही नियम दिया था। इस पेड़ का फल मत खाओ, लेकिन जिज्ञासा एक शक्तिशाली चीज़ है। एक दिन एक डरपोक सांप हव्वा के पास आया। यह एक आकर्षक विचार फुसफुसाया। फल खाओ और तुम भगवान के समान बुद्धिमान हो जाओगे। आपको अच्छे और बुरे के बीच का अंतर पता चल जाएगा। फल बहुत आकर्षक, बहुत स्वादिष्ट लग रहा था और ज्ञान का वादा बहुत लुभावना था। ईव ने हाथ बढ़ाया, फल उठाया और काट लिया। उसने कुछ एडम को दिया, जिसने भी खाया। लेकिन जैसे ही उन्होंने फल का स्वाद चखा, उनकी आँखें एक ऐसे तरीके से खुल गईं जिसकी उन्होंने उम्मीद नहीं की थी। उन्होंने चीज़ों को अलग तरह से देखा और महसूस किया कि उन्होंने ईश्वर की अवज्ञा की है। उन्हें डर और शर्मिंदगी महसूस हुई, ऐसी भावनाएँ जो उन्होंने बगीचे के आनंद में कभी नहीं देखी थीं। जब परमेश्वर को पता चला कि उन्होंने क्या किया है तो वह उनकी अवज्ञा से बहुत दुखी हुआ। परिणाम स्पष्ट था। वे अब अदन में नहीं रह सकते थे। गार्डन छोड़ना कठिन था। अदन के द्वार उनके पीछे बंद हो गए और पहली बार उन्हें जीवन की कठोरता का दंश महसूस हुआ। ईडन के बाहर दुनिया उबड़-खाबड़ और जंगली थी। आदम और हव्वा को शुरू से ही सब कुछ सीखना पड़ा, भोजन कैसे उगाना है, आश्रय कैसे बनाना है और तत्वों से कैसे बचना है। जीवन अब आनंददायक खोजों की श्रृंखला नहीं, बल्कि अस्तित्व के लिए संघर्ष था। इस नई दुनिया में उन्होंने जीवन के पूर्ण स्पेक्ट्रम, खुशी और दुख, सफलता और विफलता, जन्म और मृत्यु का अनुभव किया। वे माता पिता बन गए। ऐसे बच्चों का पालन पोषण करना जिनका आगे चलकर पूरे देश में अपना परिवार फैलेगा। अपनी यात्रा के माध्यम से एडम और ईव ने अपनी ताकत और लचीलेपन की खोज की। उन्होंने बढ़ती बुद्धिमत्ता के साथ प्रत्येक चुनौती का सामना किया, अनुकूलन करना सीखा, अधिक गहराई से प्यार करना और जीवन के क्षणभंगुर क्षणों को संजोना सीखा। उन्होंने अपने बच्चों को ईडन की कहानियाँ, अच्छे विकल्प चुनने और अपने कार्यों के परिणामों के साथ जीने का महत्व सिखाया। देखने के लिए धन्यवाद। अगले साहसिक कार्य में मिलते हैं।